स्वागत है दोस्तों आपका Amplifier World चैनल में। देखिए आज एक एम्पलीफायर से मुझे two N three seven seven three ये बेल में के ये ट्रांजिस्टर मिले हुए हैं। हालांकि ये ट्रांजिस्टर ओरिजिनल है, लेकिन इसके बाद भी इनके कलेक्टर टू एमीटर में लीकेजेस है। लीकेजेस का मतलब ये है कि अगर मैं मल्टीमीटर का प्रॉड कलेक्टर और एमीटर के बीच में लगाऊं तो मुझे उसमें कुछ रीडिंग मिलती है जो कि नॉर्मली नहीं मिलनी चाहिए। तो एक डाउट होता है कि ये ट्रांजिस्टर, सबसे पहले तो ये डाउट हुआ कि ये ट्रांजिस्टर कहीं डुप्लीकेट तो नहीं आ गए हैं। तो एक बार हम इसको नॉर्मली चेक करते हैं, बिल्कुल चालू ट्रांजिस्टर है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी जो लीकेजेस का प्रॉब्लम है वो एम्पलीफायर के लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो चलिए इसको एक बार हम टेस्ट करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि ये जो ट्रांजिस्टर है इस टाइप का, यानी कि यहाँ से जो पिन आपको दिखाई दे रही है, ये पिन के सेंटर से और जो टॉप साइड का ये डिस्टेंस जो है स्क्रू का, ये शॉर्ट है और दूसरे साइड में काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है। तो यहाँ से हम अगर यहाँ का डिस्टेंस देखेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है, तो इसे हम कह सकते हैं कि ये लॉन्ग डिस्टेंस है और ये शॉर्ट डिस्टेंस है। तो इसे यहाँ शॉर्ट लग दिया। तो इस तरीके से जब आप ट्रांजिस्टर को होल्ड करते हैं, यानी कि आपका शॉर्ट डिस्टेंस जो है ये टॉप साइड रहेगा, तो आपके लेफ्ट हैंड साइड पर बेस होगा, राइट हैंड साइड पर एमीटर, और ये मेटल केस तो कलेक्टर होता ही है, ये आप सभी को पता ही है। तो ज़्यादा पिन कॉन्फ़िगरेशन पे ज़्यादा डिटेल ना देते हुए अब हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए हम पॉजिटिव प्रॉड को अगर बेस पे रखते हैं तो अब हमें एमीटर एंड कलेक्टर के बीच में रीडिंग मिलनी चाहिए, जो कि यहाँ पर मिल रही है। ठीक जो कलेक्टर पर रीडिंग है वही एमीटर के एमीटर के ऊपर भी वही रीडिंग होनी चाहिए। कुछ अंतर हो सकता है फाइव टू टेन परसेंट का। और अगर प्लॉट पलटते हैं तो यहाँ पर कोई रीडिंग नहीं मिलनी चाहिए। अब इसके बाद में हम अगर ये प्लॉट को चेंज करते हुए एमीटर एंड कलेक्टर के बीच में अगर चेक करते हैं तो कोई रीडिंग नहीं मिलनी चाहिए। तो ये ब्लैक प्लॉट को मैं कलेक्टर पे लगाता हूँ और रेड को एमीटर पे लगाता हूँ, तो यहाँ मुझे रीडिंग मिल रही है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कुछ लीकेजेस करंट फ्लो हो रहा है। अगर प्लॉट रिवर्स करता हूँ तो यहाँ पर रीडिंग नहीं मिल रही है, लेकिन ये प्लॉट रिवर्स में रखा जाए या फिर नॉर्मली वैसे भी लगाया जाए तो रीडिंग नहीं मिलनी चाहिए बेस टू एमीटर के बीच में। अब ठीक दूसरा ट्रांजिस्टर चेक करते हैं, इसमें क्या समस्या है। हालांकि चार ट्रांजिस्टर एक साथ खरीदे गए थे और चारों ट्रांजिस्टर में सेम यही प्रॉब्लम मिल रही है, यानी कि ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है।
तो ऐसे ट्रांजिस्टर को लेने के पहले बेस टू एमीटर और ये तो चेक करना ही होता है, लेकिन एमीटर टू कलेक्टर के बीच में किसी भी प्रकार का कोई करंट फ्लो नहीं होना चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार की कोई रीडिंग नहीं दिखानी चाहिए। I repeat, emitter to collector के बीच में कोई डिफ्लेक्शन नहीं दिखाना चाहिए। तो इस ट्रांजिस्टर को बिल्कुल नॉर्मली हम उसी तरीके से चेक कर रहे हैं, लेकिन जब कलेक्टर टू एमीटर चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए रीडिंग मिल रही है, जो कि यहाँ नहीं मिलनी चाहिए। ये इंडिकेट करता है कि इस ट्रांजिस्टर में एमीटर टू कलेक्टर लीकेज है, क्योंकि कोई भी ट्रांजिस्टर में करंट जो है कलेक्टर टू एमीटर या एमीटर टू कलेक्टर ऐसा फ्लो हो सकता है। नॉर्मली इसी तरीके से फ्लो होता है, लेकिन ये तब फ्लो होता है जब बेस पर कोई वोल्टेज जो बायस वोल्ट होता है या सिग्नल होता है उस वो दिया जाता है, तभी इसके बीच में करंट फ्लो होगा, अदरवाइज़ कोई करंट फ्लो नहीं होना चाहिए। तो इसके लिए ये ट्रांजिस्टर को बिल्कुल क्लोजली डिटेक्ट करने के लिए हमने इसी ट्रांजिस्टर का एक पीस कट कर रखा है। तो देखिए यही ट्रांजिस्टर जो यहाँ आप देख रहे हैं, दोनों का बैच नंबर 4024 है, इसका भी 4024, ये भी 4024 है। लेकिन जब इसको कट करके देखा गया तो इसका डाया बिल्कुल वही साइज़ में है जो कि नॉर्मली मतलब एक अच्छे क्वालिटी के ट्रांजिस्टर में होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं डाया का साइज़ बिल्कुल सही है, लेकिन इस डाया पे एक डॉट दिखाई दे रहा है, एक जैसे आपको लग रहा होगा कोई पार्टिकल्स वहाँ आके चिपक गया है, या हो सकता है मैन्युफैक्चरिंग करते समय ये पार्टिकल्स चिपक गया हो डस्ट वगैरह या कोई और कारण से, तो इस वजह से ये एमीटर टू कलेक्टर ये लीकेज करंट शो कर रहा है। तो हम ये देखने वाले हैं कि ये डॉट की वजह से प्रॉब्लम है या इसका कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। हालांकि जो ट्रांजिस्टर कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं वो बहुत ही डस्ट फ्री एरिया होता है, वहाँ इस टाइप का प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो देखिए ये बेस कलेक्टर एमीटर मैं यहाँ पर नोट कर देता हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर रीडिंग एक बार लेके देख लेते हैं। तो देखिए आप बेस का जो वायर है, यहाँ पर बेस के पॉइंट से जो वायर जा रहा है वो काफ़ी पतला है और एमीटर का वायर काफ़ी मोटा है। तो इससे आप पता कर सकते हैं कि एमीटर पिन कौन सी है और बेस पिन कौन सी है। लेकिन इसके लिए ट्रांजिस्टर को खोलने की ज़रूरत नहीं है, केवल पिन पता करने के लिए ये गलत होगा। तो देखिए यहाँ पर कलेक्टर टू एमीटर हमें वही रीडिंग मिल रही है और प्लॉट पलटने के बाद भी हमें रीडिंग यहाँ पर मिल रही है। इस ट्रांजिस्टर जिसको मैंने ओपन कर रखा है इसके दोनों साइड मिल रही है। तो हो सकता है ये लीकेजेस इस डॉट की वजह से हो। तो इसको चेक करने के लिए, इस डॉट को रिमूव करने के लिए इसके ऊपर मैं थिनर का स्प्रे करता हूँ। उसके पहले देखिए यहाँ पर एक local two N three seven seven थ्री ए ट्रांजिस्टर मैंने ले रखा है। ये फेक ट्रांजिस्टर है जो कि मार्केट में सस्ते दामों पर मिलता है। तो उसका डाई देखिए और जो original B E L Bell का ट्रांजिस्टर है उसके डाई का साइज़ देखिए, तो आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाएगा कि फेक ट्रांजिस्टर किस टाइप के होते हैं। इसके अलावा डाई जिस पैड के ऊपर लगाई जाती है, अगर आप देखेंगे two N three seven seven three यानी कि जो बेल मेक का ट्रांजिस्टर है उसका जो डाई पैड है वो काफ़ी बड़ा है और फेक ट्रांजिस्टर जो है उसका डाई पैड काफ़ी छोटा है। ये डाई पैड बड़ा होने का फ़ायदा ये है कि ये बहुत जल्दी मेटल केस के ऊपर, जो इसका मेटल केस है ट्रांजिस्टर का आउटर मेटल केस, उसके ऊपर ये हीट बेहद जल्दी ट्रांसफ़र कर देता है। जो सिलिकॉन पैड से जो हीट सबसे पहले इस डाई पर आती है, ये पैड पर, उसके बाद इस मेटल केस पर ट्रांसफ़र होती है और ये मेटल केस को हीट सिंक से जोड़ा जाता है। तो यहाँ पर आप अंतर देख रहे हैं इसके डाई के इसमें, तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि ये ट्रांजिस्टर मतलब जो बेल का ट्रांजिस्टर है ये बिल्कुल ओरिजिनल ट्रांजिस्टर है, इसमें कोई ऐसा फेक डाई या ऐसा लोकल चिप नहीं लगा हुआ है। और इसके अलावा इसकी थिकनेस जो है बेल मेक ट्रांजिस्टर की, तो जो बॉडी की थिकनेस है वो थोड़ी ज़्यादा है लोकल फेक ट्रांजिस्टर के मुकाबले, और डेफिनेटली थोड़ा वज़न भी इसका, वह जो फेक ट्रांजिस्टर है उसके मुकाबले इसका वज़न भी थोड़ा ज़्यादा है। अब देखिए हम यहाँ पर थोड़ा थिनर का इसके ऊपर स्प्रे करते हैं। ये हाई सॉल्वेंट थिनर है, यानी कि काफ़ी तेज़ी से डिज़ोल्व करता है कोई भी चीज़ों को, आ, मतलब स्पेशली इंक वगैरह को तो बहुत तेज़ी से ये डिज़ोल्व कर देता है। तो इसके ऊपर हम कुछ ड्रॉप डालते हैं सिलिकॉन पैड के ऊपर और देखते हैं कि जो एक रेड टाइप का स्पॉट है यहाँ पर वो रिमूव होता है या नहीं। तो उसको हाथ से रिमूव करते हैं, थोड़ा सा रिमूव होने में प्रॉब्लम हो रही है उसको, और थोड़ा सा स्प्रे करना होगा। देखिए बेस कलेक्टर एमीटर जो मैंने इंक से लिखा था वो इंक बिल्कुल जल्दी से डिज़ोल्व हो गई, लेकिन ये डॉट डिज़ोल्व नहीं हो रहा है। इसको और खुरचने के लिए किसी और इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, थोड़ा सा और इसे भिगा के रखते हैं तो हो सकता है ये अपने आप डिज़ोल्व हो जाए तो अच्छा है, क्योंकि सिलिकॉन पैड पर किसी भी तरीके से खुरचना ठीक नहीं होगा। लेकिन देखते हैं धीरे धीरे खुरच के इसको ये डॉट निकलता है या नहीं। हालांकि सिलिकॉन पैड पे इस टाइप के डॉट मैंने बहुत मतलब ना के बराबर ही देखे हैं। ये पहला चांस है कि मैं ऐसी किसी ट्रांजिस्टर को ओपन होने के बाद सिलिकॉन पैड पर एक टाइप का डॉट देख रहा हूँ, जो कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कलेक्टर टू एमीटर के बीच में जो करंट फ्लो हो रहा है शायद इसी डॉट की वजह से हो रहा होगा, जो कि इस डॉट की वजह से इस पैड पर जो गंदगी आ गई है उसकी वजह से ही करंट फ्लो हो रहा होगा। तो देखिए हमने अभी ये डॉट को पूरी तरीके से डिज़ोल्व करके हटा दिया है।
अब ये क्लियर है। एक बार इस पर और हम स्प्रे करके इसे एक साफ कपड़े से वाइप कर देंगे और उसके बाद हम रीडिंग लेंगे कलेक्टर टू एमीटर के बीच में कि ये अभी इसमें करंट फ्लो हो रहा है या नहीं। अगर इसमें करंट फ्लो होना बंद हो जाता है तो यानी कि ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट माना जाएगा कि ये डॉट यानी कि किसी और कारण से कोई गंदगी सिलिकॉन पैड पर आ गई है, उस वजह से emitter to collector unnecessary current flow हो रहा है। तो देखिए अभी ये डॉट बिल्कुल क्लियर हो गया है। इसके बाद हम अब चेक करते हैं मल्टीमीटर से। दोस्तों डॉट क्लियर हो जाने के बाद मुझे लगता है कि अब ये ठीक हो जाना चाहिए, बट फिर भी चेक करते हैं। चेक करने के बाद उफ, यहाँ पर रीडिंग मिल रही है, यानी कि बात नहीं बनी। अगर मैं एमीटर टू कलेक्टर चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे रीडिंग दिखाई दे रही है कि जो ऐप नॉर्मल रीडिंग है जो कि नहीं आनी चाहिए। इवन प्रॉड पलटने के बाद भी मुझे वैसे ही रीडिंग मिल रही है जो कि नहीं आनी चाहिए। तो ये शायद प्रॉब्लम कुछ और है, ये शायद सिलिकॉन डाई का ही प्रॉब्लम होगा, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होगा, वो डॉट से कोई इशू नहीं था। तो बेहतर यही होगा कि जब भी, भी हम कोई ट्रांजिस्टर का लॉट खरीदते हैं तो एक बार उस लॉट में से कम से कम दो या तीन ट्रांजिस्टर को चेक कर लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.